दोस्तों यार मार्केट का वर्तमान परिदृश्य देखकर सबका अपना अपना ओपिनियन चल रहा है, सभी अपने अपने हिसाब से जो है जजमेंट लगाने में लगे हुए हैं। लेकिन सबसे ख़ास बात है Shiba Inu के होल्डर्स को लेकर, क्योंकि Shiba Inu के होल्डर्स काफ़ी मात्रा में Shiba टोकन को Hold करे हुए हैं और इनकी क्वांटिटी असंख्यक संख्या में है जिनका कोई लिमिट नहीं है। क्योंकि Shiba Inu से एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे में Shiba Inu से बड़े प्रॉफिट के ये जो है सपने देख रहे हैं। लेकिन बड़ा प्रॉफिट केवल पोर्टफोलियो में Shiba Inu रखने से होगा नहीं, क्योंकि Shiba Inu में हाल ही में देखा गया है कि ऐसे कई मौके आए हैं जब अचानक से मार्केट बढ़ा, जैसे कि यहाँ पर बढ़ा था एक बार, यहाँ 2021 में बढ़ा था, उसके बाद अभी जो हाल ही में रैली आई थी उस टाइम बढ़ा था। और अगर हर बार हम देखें तो Shiba Inu जैसे जिस तेज़ी से बढ़ता है उतनी ही तेज़ी से या उसके हाफ तेज़ी से गिरने लगता है और गिरता ही चले जाता है। यानी कि कोई आश्चर्य अगर कम आ, मतलब नॉलेज है ना क्रिप्टो का और अच्छा खासा अनुभव नहीं है तो वो समझ ही नहीं पाता है कि कब तक मैं Hold करूं, कब तक Shiba को रखूं और कब से बेचना शुरू करूं। यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि Shiba को कब तक Hold करना सही होगा। आज के इस Video में हमारा जो मोटो है ना यही रहेगा, क्योंकि अगर हम देखें यहाँ पर और 2021 का जो बुल रन था उसमें भी Shiba Inu अचानक से बढ़ा था और गिरा था तो अचानक से गिरा था, मालूम भी नहीं पड़ा था, कुछ दिनों में ही पूरा खेल जो है ख़त्म हो गया था। तो यहाँ पर देखिए ये चीज़ तो जज कर पाना थोड़ा मुश्किल होता है कि किसी भी कोइंस के लिए कि यार बॉटम पर ख़रीदना और हाई पर बेचना, लेकिन कहीं ना कहीं हम मार्केट को ये देख पाते हैं कि यार हाँ मार्केट को हम एक अच्छा खासा हिस्सा ले सकते हैं। क्योंकि कई बार होता क्या है कि जो बड़ी व्हील्स होती है वो बॉटम पर ख़रीद लेती है, क्योंकि उनके पास अनुभव है प्राइस को कंट्रोल करने का, एक तरीके से वो भी है पावर, और हाई पर वो सेल कर देती है। लेकिन हम जैसे लोग अगर हम पावर मनी का हमारे पास नहीं है तो कम से कम हम केवल मार्केट को समझकर रीड कर कर ये डिसाइड कर सकते हैं कि मार्केट कब से गिरना चालू होगा। तो आज का हम यही ओपिनियन देखेंगे कि आखिर Shiba को Hold कब तक करना चाहिए। एंड तक वीडियो वॉच करना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए Shiba Inu के साथ कई चीज़ें जुड़ी हुई है। अगर मैं मीम टोकन की बात करूँ तो मीम टोकन में ऐसे कई टोकन हैं जो ये जज कर पाना थोड़ा मुश्किल है, जैसे पेपे जैसे कोइन की यार कब गिर जाए कब बढ़ जाए पता नहीं होता है। लेकिन Shiba Inu के साथ ऐसा नहीं है। यहाँ पर मैं बता दूँ Shiba Inu एक ऐसा कोइन है जिसको आसानी से आप नोटिस कर सकते हैं कि मार्केट अब गिरेगा या मार्केट अब नहीं बढ़ेगा।
अगर हम देखें यहाँ पर कि जब भी मार्केट बढ़ता है, ठीक है, मार्केट जब भी बढ़ता है उसके बाद एक संकेत हमें मिलता है कि मार्केट अब गिरेगा। क्योंकि अगर दो तीन पॉइंट पर हमने देखा तो ये जो रैली आई थी इसमें भी हमने नोटिस किया है, ये जो रैली आई थी इसमें भी हमने नोटिस किया है। इन सभी रैली में नोटिस करने वाली चीज़ें ये है कि जब मार्केट बढ़ता है ना तो तेज़ी से बढ़ता है, यानी कि एक ही कैंडल जो हफ्ते की हो सकती है या मंथली कैंडल हो सकती है वो अचानक से तेज़ी से बढ़ती है और समय भी नहीं मिलता है बढ़ते हुए टाइम में, ठीक है। और ये जब मार्केट बढ़ता बढ़ता रहता है और जब गिरने का समय आता है तो इसको ऐसे पहचान सकते हैं कि जो कैंडल बड़ी है वही कैंडल आधी हो जाती है, यानी कि जितनी वो कैंडल बड़ी है ना उसका आधा वापस वो गिर जाती है और फिर अगली कैंडल वहीं से गिरना चालू होती है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट संकेत मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप यहाँ पर देखो जरा इस पोजीशन पे जब कोई नया आया था 2021 के टाइम का मार्केट, देखिए ये ग्रीन कैंडल छोटी सी बनी है, यहाँ तक गई थी, ठीक है। अगली कैंडल वहीं से शुरू होती है, हालांकि थोड़ी सी गिरी थी, यहीं से शुरू होती है और अगली कैंडल यहाँ तक पहुँचती है और यहाँ पर पहुँचने के बाद यही कैंडल अपना टॉप एंड बॉटम यहाँ तक बनाती है, लेकिन जो इसका बॉडी है, बॉडी यहाँ पर आके ख़त्म होता है इस जगह पर। मेरे माउस का करकस आप देख लेना, यानी कि जितनी ऊंची ये कैंडल उठी थी उतना ही आधा वो गिर गई और फिर अगली कैंडल से ही पूरी गिरावट यहाँ पर देखने को मिली। अगली ही कैंडल कितनी बड़ी रेड बनी, उसके बाद रेड रेड बनते बनते मार्केट जितना बड़ा था उसका आधा आ चुका था। फिर एग्जाम्पल यहाँ पर 2021 का ही लेते हैं अक्टूबर का, देखो ये ग्रीन कैंडल यहाँ तक, अगली कैंडल यहाँ तक, अगली कैंडल यहाँ तक पहुँची, उसके बाद ये आधी गिर गई और फिर अगली कैंडल गिरावट यहीं से चालू हो गई थी। तो ये कुछ संकेत है। इसके बाद यहाँ पर भी वही चीज़ें हो रही है कि मार्केट ऐसा ही बढ़ा, यही कैंडल हाफ होने के बाद मार्केट गिरा है जो आधा हो गया है। तो अगर आपको रेगुलर बेस पर Shiba Inu जैसे कॉइन से प्रॉफिट निकालना है ना तो आपको इस संकेत को ध्यान रखना चाहिए। हालांकि एक अकेला संकेत नहीं है Shiba Inu को पहचानने के लिए, और भी कई फंडामेंटल चीज़ें हमें देखना पड़ती है। Shiba Inu की जो न्यूज़ है, मार्केट की संकेत है, उनको भी जज करना पड़ता है, क्योंकि मार्केट में Shiba Inu एक ऐसा कॉइन है, यहाँ तक कि अल्ट कॉइन ऐसे कॉइन होते हैं जो बिटकॉइन के पीछे चलते हैं। बिटकॉइन का जैसा संकेत होगा वैसा ही मार्केट चलेगा। यदि आप ग्लोबल वाइज मार्केट बिटकॉइन की और Shiba Inu या फिर अन्य कॉइन की मार्केट को रीड करते हैं, न्यूज़ को अपडेट रखते हैं, न्यूज़ से अपडेट रहते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको संकेत मिल जाएगा कि मार्केट कब गिरेगा, कब बढ़ने लग जाएगा। वैसे अगर मैं आपको एक शॉर्ट टर्म बताऊं अपने ओपिनियन से कि आपको एक सिंपल गणित क्या रखना चाहिए बढ़ने के लिए, तो मैं आपको आज ही मैं बता सकता हूं कि क्या कुछ हो सकता है। देखिए, मार्केट अभी भले ही 16 के लेवल पर हो, मार्केट भले ही अभी 12 के लेवल पर गिर गया हो और वापस एक जीरो जोड़ने पर आ गया हो, लेकिन जिस टाइप से ग्लोबल वाइज संकेत मिल रहे हैं कि जल्द ही btc एक लाख डॉलर का 2024 में अचीव करने की तैयारी कर सकता है, बिटकॉइन 2024 में एक लाख डॉलर जा सकता है, ठीक है। और अगर बिटकॉइन एक लाख डॉलर को पार करता है, यानी कि जैसे ही 75,000 डॉलर बिटकॉइन पार करेगा, Shiba Inu में ज़बरदस्त रैली आपको अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगी। और मैं आपको बता दूं कि ये जो संभावित होल्डिंग है आपको 2024 तक रखना चाहिए। और मैंने यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करी है कि Shiba Inu को अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए रखोगे ना तो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहोगे। अगर हम देखें पिछला बुल रन, पिछला जो बुल रन था वो लगभग एक साल का रहा था, फिर उसके बाद थोड़ा सा डाउन गया, उसके बाद फिर एक और रैली आई जो डेढ़ मतलब 18 महीने तक चली थी। तो यहीं पर वही संकेत है, यदि आप मार्केट को सही से समझेंगे तो यहाँ पर अगर फिर से बुल रन आता है तो आपको एक साल तक Shiba Inu को Hold करना है। ये एक साल कब से कब तक का हो सकता है? ये जून से लेके, ठीक है, जून से लेके अगले साल जून तक हो सकता है। उसके बाद मार्केट गिरेगा और फिर अक्टूबर तक वापस गिरने के बाद मार्केट फिर 2-3 महीने गिरेगा और फिर अक्टूबर तक 18 महीने की हाईएस्ट रैली यहाँ पर ये दिखाएगा। तो इस हिसाब से हम Shiba Inu को यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। पहले हम एक साल के लिए रखेंगे, यानी कि 2025 मई तक, उसके बाद हम सेल कर सकते हैं क्योंकि मार्केट क्रैश होगा। उसके बाद फिर एक और रैली आएगी जो 18 महीने तक चलेगी, जो अक्टूबर नवंबर तक 2025 तक होगी, जो हाईएस्ट पॉइंट यानी कि ऑल टाइम ATH Shiba Inu का रहने वाला है। तो इस हिसाब से अगर हम आगे बढ़ते हैं तो Shiba से बड़ा प्रॉफिट कमा सकते हैं होल्डिंग को सही से एग्जीक्यूट करके। क्योंकि देखिए कागजों में अगर पोर्टफोलियो बन रहा है, पैसा बन रहा है तो कुछ नहीं जब तक उसको निकालेंगे नहीं, सेल नहीं करेंगे कोई इनको। और ये सबसे खास बात होती है, जितना इम्पोर्टेंट रोल प्ले बाइंग करती है उतना ही सेलिंग भी करती है। सही समय पर एंट्री इम्पोर्टेंट होती है, लेकिन सही समय पर जो हम सेल करेंगे वो भी इम्पोर्टेंट होता है। तो आपको इस बात को भली भांति समझ लेना चाहिए। परिदृश्य से देखें तो हमने नोटिस किया है कि जो Shiba Inu है, अगर आप इसको दो, एक साल, डेढ़ साल, दो साल Hold करोगे तो जो बुल रैली आएगी उसमें तो ये बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लेकिन अगले अगर इसको 5 से 10 साल Hold कर लेते हैं, I think मेरे हिसाब से 2028 तक का अगर आप Shiba Inu का टारगेट लेके चलते हैं तो हो सकता है बीच में आपको बहुत ज़्यादा डाउनफॉल देखने को मिले, प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे गिर जाए, लेकिन 2028 तक Shiba Inu I think मेरे हिसाब से 50 सेंट के आसपास पहुंचने का अनुमान है। कैसे भी करके Shiba Inu अपनी जो सप्लाई है वो यहाँ पर कम करेगा और 2028 और 30 Shiba Inu के लिए एक तरीके से बहुत टर्निंग पॉइंट रहेंगे, क्योंकि उस टाइम तक इसके लगभग 10 साल पूरे होने को रहेंगे। और अगर कोई सी क्रिप्टो करेंसी 10 साल सर्वाइव कर लेती है, मार्केट में रुक जाती है, तो उसमें ज़बरदस्त उछाल आता है। और उस टाइम तक अगर एक डॉलर भी Shiba Inu पहुंच जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी दोस्तों। हालांकि सप्लाई उस टाइम तक आपको रोड़ा ज़रूर दिखेगी, लेकिन हमारे पास लगभग छः साल है और छः साल, चार साल से छः साल में कुछ भी हो सकता है और Shiba Inu अपनी सप्लाई को बड़े पैमाने पर एग्जीक्यूट कर सकती है बर्निंग में, क्योंकि उस टाइम तक जो शिबेरियम है ना वो बड़ा ब्लॉकचेन बन जाएगा और उसके माध्यम से जो ट्रांजेक्शन फीस आएगी, गैस शुल्क निकलेगी, उसी का यूज़ बर्निंग में हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से बड़ी ब्लॉकचेन के साथ साथ उस टाइम तक मार्केट ज़बरदस्त बूस्ट करवा देगा। अगर ये होता है ना तो Shiba Inu होल्डिंग का सबसे ज़्यादा बेनिफिट आप ही उठाओगे। तो Shiba Inu को इस हिसाब से आपको Hold करना चाहिए। मैंने बड़े ही बारीक पॉइंट बताए हैं, आपको एक बार और वीडियो को देखना चाहिए और जो जो मैंने नोटिस आपको बताए हैं उन सबको नोट डाउन कर लेना चाहिए कि क्या संकेत आपको ध्यान रखने हैं और कब Hold करना है, कब सेल करना है। यदि आप दूसरी बार वीडियो देखेंगे तभी जाके इस वीडियो को सही से समझ पाएंगे। I hope आपको वीडियो एंजॉय किया होगा। अपना ओपिनियन जरूर कमेंट्स में लिखिए। नमस्कार।